हेलो प्रेंग्स कैसे हैं आप लोग आज मम्मी के घुटनों में बहुत दर्द था जो मम्मी ने मुझे टेल की रेसिपी बताई कि उस तेल को किस तरीके से तयार किया जाता है और उसको गुटनों में लगा सकते हैं अगर आपको सर्दी उखाम लग जाता है तो इसको तर्वों में मालिश भी कर सकता है वो भी काफे असरदार रहता है तो यह सर्दों के तेल में कुछ इंक्रेटिंस दाल के बनाया जाता है वो मैंने वीडियो में डाला है आप दीखना वैसे भी यह ना सर्दी और्थन के टा अपने को इतने दीकत नहीं रहती है जितने अपने पेरेंट्स को दीकत रहते है उनके फृष्णों के काफी दर्ड रहता है तो यह प्रिपेर करके मैं आपको बोलूँगी कि अच्ज़स पैरेंट्स भी के आप यह जरूर लगाए असरदार रहता हैAL आपको इसको जरूर कर दो कर दो कर दो तो एक बाब ममी से भी मैं आपको बुलवा देती हूँ कि उनके गुटने का दर्श कैसा एक्चुल में तेल लगाने के बाद तो आब उनसे ही सुन लीजे कि उनके क्या असर है क्या रहा कैसा रहा भाई उतना तो बहुत ही तो बहुत ही कारगर बनाएगा अब मैं तो सर्दी के वास्ते सब गुड़ा नाई राई दूं कि तेल बढ़िया है और इन बढ़ा दो शिरफ दो बार लगयूं इतना तेल आज सही है पूर तीन निनों तो विश्थर मात ही आज उट परिदर सोई में खानों भी बढ़ाईगा तो आज बहुत ज़्यादा फड़क है उतना बहुत ज़्यादा तो यह बहुत ही यूजदेवा चीज है बड़ी असमने राई दूं सब जड़ा बढ़ाओ और सब्ड़ी के मायने लगो और लुष को हमाया अजमायड़ और इस वास्ते में समने सला दूं कि ओ सब लगो और बहुत ही बढ़िया चीज है इस देखा गुटनों पर कैसा असर है तो आप लोग भी लगा सकते हैं बुड़ों का भी नहीं है इसलिए कोई भी एज के लोग इसको यूज़ कर सकते हैं इसली गुटनेदार दो या सर्दे जुखा मो तो इसको लगा सकते हैं तो यह अच्छा है यह काफी तो यूज़ करिएगा हेलो फ्रैंज तो यहाँ पर बन रहे हैं मेरी तू लेजी रेसिपी जैसकरो यह लेज़ी रेसिपीज क्या हो सकती है पर्स तो सबकी लेज़ी रेसिपी मैंगी and second one is पास्ता, my लेज़ी रेसिपी पटाफट बनती है, फटाफट खाओ और फ्री हो जाओ तो आज मैं अपनी ये लेजी रेसिपी आप से शेयर कर रही हूँ कि मैं ये दो चीजे बना रही हूँ आज खाने के लिए नॉट सो लेजी डे गाइस मैं आलू मेथी भी बना रही हूँ तेल के साथ साथ आज मैंने अपनी दो लेजी रेसिपीज से शेयर की आपके साथ तो आप भी बनाएए लेजी रेसिपीज अब सोने का टाइम आ गया गुटनाए थैक्स वर वची प्लीज लाइ शेयर सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू